Okay, today we are going to attend a new topic of anatomy of plants, यानी पादपों की शारीरिकी में ही हम अगले टॉपिक की बात करते हैं। और जो हमारा अगला टॉपिक है वो है परमानेंट टिश्यू, स्थायी उत्तक। किसकी बात कर रहे हैं? स्थायी उत्तक। देखो, विभज्योतक उत्तक जो है, जब विभज्योतक उत्तक सेल बना देते हैं और सेल कंप्लीटली परिपक्व हो जाती है, परिपक्व हो जाती है तो उनमें डिवीजन बंद हो जाता है भाई। डिवीजन क्या हो जाता है उनमें? बंद हो जाता है। और जैसे ही डिवीजन बंद हुए तो सेल तो बन गई, अब वो काम करेगी लेकिन डिवीजन नहीं करेगी। और जो सेल बन गई उनको आप कहोगे स्थायी उत्तक। क्या कहोगे? यानी उन कोशिकाओं के समूह को आप क्या कहोगे? स्थायी उत्तक। ठीक है, यहां पर आप देखोगे तो स्थायी उत्तकों को दो भागों में बांट रखा है, एक तो सरल उत्तक और एक जटिल उत्तक। यहां पर सरल उत्तक की अगर हम बात करें तो पेरेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा, कोलेनकाइमा, तीन उत्तक। कौन कौन से? पेरेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा, कोलेनकाइमा। और जटिल उत्तकों की बात करें तो जाइलम और फ्लोएम। वैसे बहुत सारे हो सकते हैं जटिल उत्तक, लेकिन हम यहाँ पर वेस्कुलर टिश्यू की बात कर रहे हैं, संवहन उत्तकों की बात कर रहे हैं। सिर्फ किसकी बात कर रहे हैं? तो संवहन उत्तकों में यहाँ पर कौन से हैं? जाइलम और फ्लोएम। किसकी बात करेंगे? तो सबसे पहले हम पेरेनकाइमा पर बात करेंगे। किस पे बात करेंगे? तो पेरेनकाइमा की जो सेल होती है वो लगभग समान होती है। पेरेनकाइमा की सेल कैसी होती है? समान ही होती है पेरेनकाइमा की सेल। ठीक है, और कुछ ऐसे अरेंज रहता है इनका, ये गोलाकार हो सकती है, अंडाकार हो सकती है, ऐसे पेरेनकाइमा की कोशिकाएं। ठीक है, और पेरेनकाइमा की कोशिकाएं इस प्रकार से अरेंज रहती हैं। दूसरी एक और बात, इनकी जो सेल वाल होती है, इनकी जो सेल वाल होती है वो पतली होती है। कैसी होती है इनकी सेल वाल? इनकी सेल वाल थिन होती है और सेल वाल के अंदर सेलुलोज प्रमुखतया होता है। इनका प्रोटोप्लाज्म जीवित रहता है भाई, मरा हुआ नहीं रहता, क्योंकि अगर सेल ही थिन है, सेल वाल थिन है, तो प्रॉपर रूप से अपना सेवन कर रही है वो। जो जीव द्रव है, एक कोशिका, आपने प्लाज्मोडेस्माटा वगैरह ये पहले पढ़ लिया है, तो प्लाज्मोडेस्माटा के जरिए वो एक दूसरे का आदान प्रदान होता रहता है, तो जीवित रहती है, सेल जीवित बनी रहती है। ठीक है, इसकी अगर हम बात करें, अच्छा इसमें एक चीज़ और बताओगे आप, इनमें जो इंट्रासेलुलर स्पेस हैं ये छोटे छोटे, ये कम होते हैं, होते तो हैं लेकिन कम होते हैं, बट इसमें इंट्रासेलुलर स्पेस बिल्कुल नहीं होते, इंट्रासेलुलर स्पेस बिल्कुल नहीं होते। ये भी पतली होती है लेकिन कोनों पर मोटी होती है। ये कोनों पर सेलुलोज, हेमीसेलुलोज और पेक्टिन के जम जाने से इसके कोने ऐसे मोटे हो जाते हैं, ऐसे कोने मोटे हो जाते हैं यहां से। समझ में आ गई बात? ठीक है। बाकी थिन होती है इसकी लेयर, अंडाकार होती है, ये भी शेप में गोलाकार अंडाकार हो सकती है। इसकी अगर आप बात करो कोलेनकाइमा की, तो इसके अंदर लिग्निन का जमाव होता है, आपको ये बात याद रखनी पड़ेगी। इनकी सेल के अंदर किसका जमाव होता है? लिग्निन का जमाव होता है इसकी सेल के अंदर। बहुत सारी इसमें वेरिएशन रहती है सेल में। ये ऐसे लंबी सेल होती है, ऐसे लंबी सेल होती है ये कोलेनकाइमा जो सेल होती है लंबी सेल होती है। और दूसरी बात, ये जो सेल है इनमें जगह जगह पे गर्त भी पाए जाते हैं, पिट्स पाए जाते हैं, गर्त पाए जाते हैं इनकी सेल में। क्या पाए जाते हैं? गर्त पाए जाते हैं, ठीक है। और इनमें बहुरूपता होती है, ये जैसे सेम नहीं होती हैं सारी, कोई टेढ़ी मेढ़ी, कोई अनियमित आकार की, कोई कैसी ऐसी हो सकती है, ठीक है, जिसके कारण विभिन्न प्रकार के तंतु बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं? तंतु। ये तंतु जो होते हैं वो कुछ इस प्रकार से होते हैं, दोनों तरफ से नुकीले होते हैं ये तंतु। कैसे होते हैं? इनकी जो कैविटी होती है वो सक्रिय होती है, गुहा जो होती है वो सक्रिय होती है, लिग्निन का जमाव होता है, प्रोटोप्लाज्म में डेड हो जाता है, प्रोटोप्लाज्म में डेड हो जाता है, एक प्रकार से मृत प्रकार की होती है, गुद्देदार फलों में ज़्यादा पाई जाती है, जैसे चीकू है, अमरूद है, या लेग्यूम पादपों के बीजों में ये ज़्यादा प्रेजेंट रहती है। क्लियर। इसकी अगर हम बात करें तो ये प्रकाश संश्लेषणी वाली कोशिकाओं में ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है, क्लियर। और ये भी सेवन का काम कर, सेवन का काम नहीं, इसका देखना पड़ेगा, एक मिनट। देखो सरल उत्तक, ये पेरेनकाइमा की सेल दिखा रखी है, कौन सी दिखा रखी है? और इसमें ये अंतराकोशिक स्थान जिसको आप इंट्रासेलुलर स्पेस कह रहे हो, ये कोलेनकाइमा की सेल है। तो कोलेनकाइमा की जो सेल है वो किनारों पे थोड़ी मोटी रहती है ऐसे, क्योंकि यहाँ पर क्या देखो, ये दोनों किनारे देखो आप यहाँ से मोटे रहते हैं, और इनमें जो प्रोटोप्लाज्म होता है, लेकिन लास्ट वाली में प्रोटोप्लाज्म डेड हो जाता है, ठीक है।
ये देखो आप लास्ट वाली स्क्लेरेनकाइमा, ठीक है, तो इसकी ये गुहिका दिखा रखी है, ये इसकी लेयर जो मोटी हो जाती है लिग्निन के बनने से, ये इसमें ऐसे गर्त दिखा रखे हैं, ये इसकी कैविटी है। अब देखो सरल उत्तक, पादपों में पाए जाने वाले सरल उत्तकों में केवल एक ही प्रकार के उत्तक होते हैं। पादपों में पाए जाने वाले सरल उत्तक तीन प्रकार के होते हैं, एक ही प्रकार के सेल एक ही प्रकार की चलती है, लेकिन शेप अलग अलग चेंज कर सकती है वो। जैसे पेरेनकाइमा की बात करें, पेरेनकाइमा में पाई जाने वाली कोशिकाएं गोलाकार, अंडाकार या लंबाकार हो सकती है। इनकी भित्ति पतली होती है, सेलुलोज की बनी होती है, सेल पास पास होती है, इनमें अंतराकोशिक अवकाश कम पाए जाते हैं। समझ में आ गई बात? यही बात हमने क्लियर की, अंतराकोशिक स्थान इनमें कम पाए जाते हैं। मुख्य काम प्रकाश संश्लेषण में संचय और स्राव भी आप याद रख लो, ठीक है, आ गई बात समझ में। सेकंड अगर हम बात करें कोलेनकाइमा की, तो पादपों में पाए जाने वाले ये उत्तक प्राय द्विबीजपत्री पौधों की बाह्य त्वचा के नीचे, ये बात आपको याद रखनी है, यानी द्विबीजपत्री जो पौधे हैं उनमें जो बाहर की सबसे बाहर की लेयर होती है एपिडर्मिस, उसके नीचे प्रेजेंट होते हैं। इन उत्तकों में पाए जाने वाली कोशिकाओं में सेल वॉल पतली होती है, लेकिन कोनों पर सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन के जम जाने के कारण मोटी रहती है। शेप इसकी पहले वाली जैसी होती है, अंडाकार गोलाकार होती है। इनमें क्लोरोप्लास्ट भी पाया जाता है, अंतराकोशिक स्थान नहीं होते हैं इनमें, बिल्कुल भी नहीं होते हैं। कार्य आप देखो यहाँ पे कार्य क्या दे रखे हैं, पौधे की वृद्धि हो रहे भागों जैसे शैशव तना जो बनाई है अभी, उसको आप क्या कहोगे, शैशव तना। पत्ती के वृंत को यांत्रिक सहारा देने का काम कोलेनकाइमा करता है। क्लियर बात समझ में आई। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्क्लेरेनकाइमा, पादपों में पाई जाने वाले स्क्लेरेनकाइमा उत्तकों की कोशिकाएं लंबी सकरी होती है। इनकी कोशिका भित्ति मोटी होती है, लिग्निन की बनी होती है। ये बात मैंने आपको क्लियर कर दी थी। पहली वाली सेलुलोज की, दूसरी वाली सेलुलोज, हेमिसेलुलोज और पेक्टिन, तीसरी वाली लिग्निन की बनी होती है। कोशिका भित्ति में गार्थ प्रेजेंट रहते हैं, pits are present in these cell, ठीक है। नेक्स्ट आप देखोगे इसके अंदर तो अधिकांशतः ये कोशिकाएं मृत होती है, because देखो लिग्निन जब जमा हो जाता है, लिग्निन जब सेल में जमा हो जाता है तो वो जो पोर वगैरह होते हैं उनको बंद कर देता है, और पोर वगैरह बंद हो जाते हैं तो प्लाज्मोडेस्मेटा भी बंद हो जाते हैं, जिसके जरिए जो उन्हें जो आदान प्रदान है वो जीव द्रव्य का वो बंद हो जाता है, तो जो प्रोटोप्लाज्म है वो एक तरीके से नष्ट हो जाता है, मृत प्रकार का हो जाता है। इनमें प्रोटोप्लास्ट प्रोटोप्लास्ट नहीं पाया जाता, ठीक है, प्रोटोप्लाज्म कर लेना इसको, क्या करोगे, प्रोटोप्लाज्म। इनकी कोशिकाओं का आकार, रचना, उद्भव, विकास में भिन्नता होती है, इस कारण इनको तंतुमय कहते हैं। ये बात भी मैंने आपको बताई थी।
इन तंतु मोटी भित्ति वाले होते हैं, लंबे नुकीले होते हैं। इन तंतुओं का आकार गोलाकार या अंडाकार हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें स्क्लेरेनकाइमा पर, इन तंतुओं में पाई जाने वाली गुहा सक्रिय होती है। यह तंतु प्राय फलों जैसे अमरूद, नाशपाती, चीकू, गुदेदार या लेग्यूम बीजों के अंदर या चाय पत्ती के अंदर ये प्रेजेंट होते हैं। तो इतनी बात आपकी जब कंप्लीट हो जाती है फिर हम नेक्स्ट टॉपिक को देखेंगे, जटिल उत्तक। किसकी बात करेंगे? जटिल उत्तकों की। जटिल उत्तकों की अगर हम बात करें तो ये जो है वो एक इकाई के रूप में काम करते हैं, सारे मिलकर काम इनको एक इकाई के रूप में करना होता है। वैसे ये अलग अलग समूह, अलग अलग कोशिकाओं में एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं में बटे हो सकते हैं, लेकिन काम इनको एक इकाई के रूप में करना पड़ता है। जैसे यहाँ पर जटिल उत्तकों के उदाहरण जाइलम और फ्लोएम। हम पहले जाइलम को पढ़ेंगे। किसको पढ़ेंगे? तो देखो जाइलम की अगर हम बात करें, जाइलम की अगर हम बात करें तो जाइलम क्या करता है? जाइलम जैसे ये प्लांट है और यहाँ पे आपने जल डाला, जल में मिनरल्स मिल गए आपके, खनिज लवण। क्या मिल गए? खनिज लवण। तो उनको लेकर ये ट्रांसपोर्ट करता है, पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाता है। ये काम रहता है इसका जाइलम का। तो एक प्रकार का संवहनी ऊतक है ये, पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाने का काम करता है। और फ्लोएम बने हुए भोजन को डिस्ट्रीब्यूट करता है। फिर ये फ्लोएम जो होता है भोजन बना के देता है इसको। जाइलम को दारुतक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दारुतक भी कहा जाता है। चार प्रकार की कोशिकाएं होती है इसमें। कितनी होती है? यह पौधे में जल का संवहन करता है। किसका करता है? यह उत्तक जड़ों द्वारा अवशोषित जल व खनिज लवणों को पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाता है। क्लियर बात समझ में आ गई? अब आप बात करोगे कि जाइलम के अंदर जो चार प्रकार की कोशिकाएं वो कौन कौन सी हैं, तो याद रखना आपको, स्लाइड हम बाद में देखेंगे। वाहिनिकाएं नंबर एक कौन सी है? नंबर दो वाहिकाएं, नंबर तीन जाइलम पेरेनकाइमा, नंबर चार जाइलम रेशे। वाहिनिकाएं, वाहिकाएं, जाइलम पेरेनकाइमा, जाइलम रेशे, चार प्रकार की सेल होती है। आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे इनकी चार प्रकार की सेल के बारे में ही। फ्लोएम हमारा कल रहेगा। तो नेक्स्ट स्लाइड अगर हम देखें तो ये चार प्रकार की सेल आपके पास आ जाती है। जाइलम वाहिनिकाएं, वाहिकाएं, जाइलम पेरेनकाइमा, जाइलम रेशे। समझ में आ गई बात? और ये आपको याद रखना है। सबसे पहले अगर हम वाहिनिकाओं की अगर हम बात करें, जाइलम वाहिनिकाओं की अगर हम बात करें तो इसमें आप क्या बताओगे? तो इसके अंदर आप ये बता रहे हो कि ये जो वाहिनिकाएं जो सेल होती है ना, ये एक तो लंबी होती है ऐसे या नलिकाकार।
लंबी या नलिका का कैसी होती है? क्लियर आई बात समझ में? प्लस इनमें जो प्रोटोप्लाज्म है वो मृत रहता है। रीजन, क्योंकि ये इनकी भित्ति किसकी बनी होती है? लिग्निन की। किसकी बनी होती है? लिग्निन की, इसलिए इनमें ये मृत होता है। इनकी जो कैविटी होती है, ये आप इसमें विशिष्ट बात याद रखोगे, इनकी जो गुहा होती है अंदर की वो सुंडाकार होती है। जैसे हाथी का सूंड होता है ना, वैसे सुंडाकार होती है। इनकी जो कैविटी होती है वो सुंडाकार होती है। ठीक है, बात समझ में आ गई। अगर आप इसकी बात करो, वाहिकाओं की बात करो, तो ये जो वाहिकाएं हैं ये भी लंबी, लगभग सारी लंबी है, सारी लंबी मिलेंगी आप, ये भी लंबी होती हैं ऐसे। प्रोटोप्लाज्म में डेड रहता है, रीजन लिग्निन के जमा होने के कारण सेल वॉल मोटी रहती है और प्रोटोप्लाज्म का डेड हो जाता है। इनकी जो गुहिका है, केंद्रीय गुहिका होती है वो बड़ी होती है, इनमें केंद्रीय गुहिका बड़ी होती है, यानी सेंटर में जो गुहिका है वो इससे बड़ी होती है। ठीक है, इनमें छोटे छोटे छिद्र भी पाए जाते हैं इनके अंदर ऐसे। जब ये लंबवत पास पास आ जाती है तो ये छिद्र एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं ताकि ये पदार्थों का सेवन आसानी से करवा सके। अगली अगर हम बात करें जाइलम पेरेनकाइमा, देखो ये आपको सजीव मिलेगी, बस ये सजीव मिलेगी, बाकी सारी डेड मिलेगी। ये सेलुलोज की बनी होती है और इसमें प्रोटोप्लाज्म जीवित रहता है। इसका प्रोटोप्लाज्म कैसा रहता है? जीवित रहता है, सेलुलोज की बनी रहती है। लास्ट वाले की आप बात करो तो इसमें जो जाइलम रेशे हैं वो वापस से लिग्निन के बने होते हैं, प्रोटोप्लाज्म डेड रहता है, सेल वॉल मोटी होती है। ठीक है, जाइलम रेशों की अगर आप बात करो तो वापस वही बात बतानी है। इसमें पट या अपट्टीय भी हो सकते हैं, जैसे ऐसे पट बन गए या खाली भी हो सकता है। ठीक है, स्लाइड देखते हैं हम। ओके, तो ये बात मैंने आपको बता दी यहीं पर, तो इनके बारे में नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे। ओके, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.